નમો અરિહંતાણમ, નમો સિદ્ધાણમ, નમો આયર્યાણમ, નમો ઉવજ્ઝાયાણમ, નમો લોએ સવ્વસાહુણમ. એસો પંચણમુકારો સવ્વ પાવપણાસણો મંગલાણમ ચ સવ્વેસિં પડમં હવૈ મંગલમ. ઓમ નમો અરિહંતાણમ. મહાદેવ્યા કુક્ષિરત્नं શબ્દજીતર્વાત્મજં Rajchandra મ અહં વંદે તત્વલોચનદાયકમ. જે સ્વરૂપ સમજાવિના પામ્યો દુઃખ અનંત, સમજાવ્યું તે પદ નમો શ્રી સદ્ગુરુ ભગવન. પરાત્પર ગુરુવે નમઃ, પરંપરાચાર્ય ગુરુવે નમઃ, પરમ ગુરુવે નમઃ, સાક્ષાત પ્રત્યક્ષ સદ્ગુરુવે નમો નમઃ. અનંત અનંત ભાવ ભેદથી ભરેલી ભલી અનંત અનંત નાય નિક્ષેપે વ્યાખ્યાની છે. સકલ જગત હિત કારિણી હારિણી મોહ તારિણી ભવાબ્ધિ મોક્ષ ચારિણી પ્રમાણી છે. ઉપમા આપ્યાની જેને તમારા ખવિતે વ્યર્થ આપવાથી નિજ મતિ મપાઈ મેં માની છે. અહો Rajchandra બાળ ખ્યાલ નથી પામતાય જીનેશ્વર તણી જાણી તેણે જાણી છે. ગુરુરાજ તણી વાણી જાણી તેણે જાણી છે. ઓ જય સદગુરુવંદન. તત્વ ચર્ચામાં Param Tattvagya Shreemad Rajchandra વિરચિત Shree Aatmasiddhi Shastra ગાથા નંબર 127. શિષ્ય બોધ બીજ પ્રાપ્તિનું કથન ચાલે છે. પહેલા અનુભૂતિની વાત કરી, પછી ઉપકારની વાત કરી. એ જ ઉપકારનો ઉપસંહાર કરે છે. ષટસ્થાનક સમજાવીને ભિન્ન બતાવ્યો આપ, મ્યાન થકી તરવારવત એ ઉપકાર અમાપ. મ્યાન થકી તરવારવત એ ઉપકાર અમાપ. ષટ સ્થાનક સમજાવીને ભિન્ન બતાવ્યો આપ. छह स्थान को समझा करके अपने आप को भिन्न बताया। आप એટલે આત્મા. म्यान थकी तरवारवत ए उपकार अमाप। अपने आप को भिन्न कैसे बताया? तो जैसे तलवार और म्यान अलग हैं, वैसे शरीर और आत्मा अलग हैं। ऐसा छह स्थानक समझा करके बताया। ए उपकार अमाप, ये जो उपकार है वो अमाप है, जिसको कोई माप नहीं सकते। षट स्थानक समझावीने छह स्थानक शिष्य को समझाए। स्थानक क्यों समझाए? क्योंकि उन छह स्थानों में आत्मा रहता है। आत्मा रहता है ना, पहले ही कहा है। सम्यक दर्शनना निवास स्थानक ये षट पद हैं। पहला पद कौन सा है? आत्मा छे, मतलब आत्मा है, अस्तित्व को बताए। दूसरा आत्मा नित्य छे, क्या बताया कि वो अस्तित्व हमेशा रहता है। तीसरा क्या बताया? आत्मा कर्ता छे। ऐसा नहीं कि आत्मा ऐसे कोई जड़ की तरह पड़ा रहता होगा, वो अपना काम करता है। क्या करता है?
यस, अपना भाव करता है आत्मा, अपने भाव करता है, अज्ञान से अशुद्ध भाव करता है और ज्ञान से शुद्ध भाव करता है, ये उसका काम। और फिर व्यवहार से कहा जाता है कि वो कर्म आदि का भी करता है, शरीर आदि नौ कर्म का भी करता है और भी बाहर की वस्तुओं को उपचार से करता है। तो कुछ नहीं करता ऐसा नहीं है, करता है। हम निरंतर कुछ न कुछ करते हैं और वास्तव में देखा जाए तो हम करते नहीं है, होता है। वो जो होता है उसी को यहां करता बताया है। होना और करने में कुछ अंतर दिखता है? होना और करने में क्या अंतर है? हाँ, अच्छा, करने में परिश्रम करना पड़ता है, होने में परिश्रम करना नहीं पड़ता है। चलो ये बात मान ली। तो हम क्या करते हैं और क्या होता है? शुद्ध और अशुद्ध भाव हैं दो प्रकार के, शुभाशुभ अशुद्ध में आ जाते हैं दोनों। तो इसमें से किसको करने में मेहनत करनी पड़ती है और किसको करने में मेहनत नहीं करनी पड़ती? हाँ, अच्छा, नरसिंह भाई ने कहा कि शुद्ध भाव में रहने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। अभी जो सिद्ध भगवान हैं वो शुद्ध भाव में कि अशुद्ध भाव में? उनको मेहनत करनी पड़ रही है? नहीं करनी पड़ रही। तो इसका मतलब शुद्ध भाव में रहने के लिए मेहनत करनी पड़ती नहीं, होते हैं। अच्छा, दूसरा, अशुद्ध भाव में रहने के लिए मेहनत करनी पड़ती? किसको राग करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है? किसको क्रोध करने के लिए बहुत, किसी को मेहनत करनी पड़ती? वो भी हो रहे हैं। शुद्ध भाव भी बिना प्रयास के हो रहे हैं और अशुद्ध भाव भी बिना औदयिक भाव है ना, कर्म का उदय होता है, उसका निमित्त पाकर ऑटोमेटिक हो रहा है। अब हमने क्या किया बताओ?
हमने किया क्या? हमने क्रोध, चलो क्रोध आया, हमने क्रोध कर लिया, ठीक है, किया क्या उसमें? वो तो आया, आपने क्या किया? <laughs> आपने कोई बुलाया उसको? हाँ, बस ये किया। हाँ, हमने केवल अज्ञान का पोषण किया, हमने केवल अहंकार किया कि ये मैंने किया, ऐसा अहंकार किया बस, बाकी उसको किया नहीं हमने, हुआ। ये वस्तु व्यवस्था ऐसे ही चल रही है, यहां सब हो रहा है, पर मूर्ख व्यक्ति ऐसा कहता है कि मैं करता हूं। હું કરું હું કરું એ જ અજ્ઞાન છે, શકટનો ભાર જેમ શ્વાન તાણે, સૃષ્ટિ મંડાણ છે સર્વ એની મેળે, જોગી જોગેશ્વરા કોઈક જાણે। नरसिंह मेहता को भी वस्तु की स्वतंत्रता, क्रमबद्ध पर्याय, ये सब उनको भी निश्चय था। <laughs> इसलिए क्या ना, सृष्टि मंडाण छे सर्व एनी मेले, सब उसके हिसाब से है, सारा का सारा, सब अपने अपने हिसाब, कोई यहां कुछ नहीं कर रहा है, सब यहां हो रहा है। अच्छा, अपन ऐसा प्रयत्न करो, मैं, मैं है ना एक भी विकल्प होने ही नहीं दूंगा। आप कर सकते हैं ऐसा? हम कुछ नहीं कर सकते हैं <laughs> क्योंकि हमारे हाथ में हम केवल और केवल अहंकार कर सकते हैं करने का। और सबसे बड़ी भूल जीव की यही है कि वो करने का अहंकार कर रहा है बस। और अगर वो अहंकार नहीं करे और जो हो रहा है उसको शांत भाव से स्वीकार करे, देखे, जाने, तो अपने स्वभाव में रहे। इसलिए कहा कि जीव कर्म का करता है कहां से? अज्ञान से। वास्तव में करता है नहीं, पर वो अज्ञान से, अज्ञान उसका नाम है कि जो नहीं है उसको मानना और जो है उसको नहीं मानना, इसका नाम अज्ञान है। हम कर तो रहे नहीं है और हम कर रहे हैं ऐसा मानना, इसका नाम अज्ञान। जो जब तक हमारे पास अज्ञान है तब तक हम कर्म के करता हैं, शरीर के करता हैं, द्रव्य कर्म के करता हैं, सबके करता हैं।
और हमारा ज्ञान आ गया तो फिर हम किसी के करता रहते नहीं है, हम केवल हमारा होनापना है। वस्तु है, वस्तु कुछ कर नहीं रही है, परंतु जगत के लोगों को समझाने के लिए उनको करने का अभ्यास है, इसलिए आचार्य देव कर्तृत्व के हिसाब से उसको समझाते हैं, वो शब्द का यूज करते हैं कि आत्मा करता है, क्योंकि करने करता ऐसा कहेंगे कि जगत के लोगों को पता ही नहीं पड़ता है, क्योंकि वो करने की आदत है ना, वो कहे होता है ऐसा तो समझ में नहीं आएगा, करना बताओ ना। तो अगर आपको मानना है कि ये करता ही है कुछ, तो अपने भावों को वो करता है, क्योंकि उसमें से निकला इसलिए वो करता है। परंतु वो भी वास्तव में कोई मेहनत करके तो करता नहीं है ना। हम करता किसको मानते हैं पता है? जो हम बहुत मेहनत करके करते हैं ना, उसी को हम करता मानते हैं, ये मैंने किया। पर ऐसा तो पांचों भावों में से कोई भी भाव ऐसा नहीं है जो हम मेहनत करके करते हैं। हाँ हाँ, निर्णय करना पड़ता है। तो वो भी कौन करता है? ज्ञान करता है। वो तो क्या होता है कि हमको उल्टा अभ्यास हो गया है, इसलिए उस अभ्यास को सीधा करने के लिए हमको खींचतान करनी पड़ती है। उस खींचतान को हम पुरुषार्थ कहते हैं, मानते हैं, क्योंकि कुछ खींचतान नहीं हो ना तो हमको लगता ही नहीं कि हम पुरुषार्थ कर रहे हैं। जैसे अपन ये ऐसे बैठे हैं, अब कोई अपने को आकर के यहां उठाए, हाथ पकड़ के मेरे को उठाए, और फिर मैं बलपूर्वक उसका हाथ पकड़ के कि मैं यहीं बैठा रहूं, तो मुझे लगता है कि मैंने मेहनत की। पर जब मैं यहां बैठा हूं तो मेरे को ऐसा नहीं लगता कि मैंने कुछ मेहनत की। तो जगत के अज्ञानी जीवों को जब संघर्ष होता है, उसकी प्रतिक्रिया करते हैं, तब मेहनत की ऐसा लगता है। तो जगत के जीव पुरुषार्थ किसको मानते हैं बताए? कि जो विभाव होते हैं और उस विभाव को रोकने के लिए जो हम दृढ़ता आदि रखते हैं वो उसका पुरुषार्थ है। ये किसी अपेक्षा से ठीक है, परंतु अगर उसी को पुरुषार्थ मानेंगे तो केवली भगवान और सिद्ध भगवान पुरुषार्थहीन हो जाएंगे। और पुरुषार्थहीन तो कभी आत्मा रहता ही नहीं है, पुरुषार्थ उसका स्वभाव है। वो केवल खींचतान नहीं कर रहे हैं बस, वो पुरुषार्थ खींचतान वाला नहीं है उनके, जिसको अपन बुद्धिपूर्वक का कहते हैं। बाकी निरंतर उनका पुरुषार्थ आत्मा में स्वभाव में रहने का चल रहा है। इस पुरुषार्थ को कोई समझ ले, इस वस्तु को, इस कर्ता भोक्ता पने के रहस्य को कोई समझ ले, तो व्यक्ति सहज हो जाए।
इस माथे के ऊपर है ना बहुत बड़ा भार हो ना, ऐसे लेके घूमता है व्यक्ति, कर्तापने के अहंकार को लेके घूमता है। अहंकार को निकालने का प्रयत्न करें। तो ये जो कर्तापना भोक्ता का पद है ना, ये कुंदकुंद स्वामी ने समय सार में सबसे बड़ा अधिकार इसी का किया है, कर्ता कर्म अधिकार। ये एक बार निकल गया, क्योंकि गलती यहां है। देखो, ज्ञान को कहीं से लाना नहीं है, ज्ञान तो अपने अंदर है, परंतु हमें केवल अज्ञान को हटाना है, हमारा दम खम वहां लगाना है। और अज्ञान को हटाने का क्या तरीका है? अज्ञान के स्वरूप को जान लो, वो अज्ञान अपने आप चला जाएगा कि ये अज्ञान है, ऑटोमेटिक चला गया, और वहां ज्ञान रह जाता है बस। अनात्मा को जान लो कि ये अनात्मा है, अनात्मा हट जाएगा, और वहां क्या रह जाएगा? केवल और केवल आत्मा रह जाएगा। वहां भी हमको कोई बहुत बड़ी मेहनत नहीं करनी है कहीं उठा करके पत्थर क्विंटल क्विंटल के नहीं रखने कहीं। वहां भी केवल हमको क्या करना है? वहां भी केवल उसको जान लेना है कि ये चोर है। चोर को चोर की तरह जान लो। जैसे ही चोर के ऊपर अपनी नजर पड़ी और वो चोर है, वो भाग जाता है। समय सार में सारा यही है, वो रंगमंच पर ऐसे ही आते हैं, बहुत खेल करते हैं, ये आश्रव ने बंधन ये अज्ञान खेल करता है। और जैसे ही वो ज्ञान आता है, प्रवेश करता है उस रंगमंच पे, और वो भागते हैं सब। ज्ञान ने कुछ नहीं किया हो, कुछ भी नहीं किया ज्ञान ने, वो तो धीमे से आया और वो भागे कि अब हमारा यहाँ नाटक चलेगा, बहुत नाटक कर लिया, बस अपने को केवल जागृत होना है। ये मिथ्या अहम जो हो गया ना, पर्याय बुद्धि, उसको हटा करके सहज अस्तित्व का भान करना है। कठिन चीज है, समझ में आ गई तो बहुत सरल चीज है, और नहीं समझ में आती है ना तो व्यक्ति को कांईक तो કરવું જ પડે ને, કંઈક કર્યા વગર તો ચાલે नहीं। तो करो, परंतु वास्तव में करना क्या है उसको समझ लें हम, कि बाहर कुछ नहीं करना है, जो करना है वो अपने अंदर करना है। मिथ्या अहम को अपना मान रखा था, उस मिथ्या अहम को धीमे से हटा दो।
उसको पकड़ें। हम हमेशा अपने अहंकार को पकड़ें, पर्याय बुद्धि को पकड़ें, और जैसे जैसे हम उसको पकड़ते रहेंगे ना, वो भागती रहेगी और हम बच रहेंगे। आप, आप भिन्न बताव्यो आप, वो आप है वो रह जाएगा। तो जैसे करता है वैसे भोगता है। अज्ञान से ये जीव अपने रागादि भाव करता है तो उसी के फल जो दुख है, कष्ट है, उसको भोगता है। और जागृत अवस्था में ये अपने शुद्ध चैतन्य भाव में रहता है तो अपनी अनाकुलता, निराकुलता, आनंद को भोगता है। पांचवा पद मोक्ष पद। मोक्ष है, मुक्ति होती है, कल्पना है, कल्पना है कि नहीं है? अभी वो आत्मसिद्धि में एक प्रश्न आया, बड़े सब संकट में पड़ गए। बंध मोक्ष है कल्पना, भाखे वाणी माय, साचू के खोटो? बंध मोक्ष है कल्पना, साचू के खोटो? अब अगर कोई नई दृष्टि से पूछे तो परम शुद्ध निश्चय नय से ये वाक्य सत्य भी है। परम शुद्ध निश्चय नहीं तो कुछ मानता ही नहीं है, जो है सो है, ऐसा ही मानता है बस। ये निश्चय वाक्य नहीं है, ये परम निश्चय वाक्य है। निश्चय वाक्य और परम निश्चय वाक्य में बहुत अंतर है। परम निश्चय है वो केवल शुद्ध द्रव्य को ही स्वीकार करता है, पर्याय आदि को तो वो स्वीकार ही नहीं करता। इसलिए जो हमेशा बना रहता है वो ही पदार्थ है और कोई पदार्थ नहीं है ऐसा मानता है, और उसमें कोई विकार आता ही नहीं है कभी द्रव्य में, तो जैसा है वैसा रहता है। पर शुद्ध निश्चय नहीं से तो कर्ता आदि बताया है, मोक्ष का कर्ता शुद्ध निश्चय नहीं से कौन है? मोक्ष का कर्ता आत्मा है, क्योंकि शुद्ध भाव का कर्ता आत्मा है और शुद्ध भाव ही मोक्ष है। और मोक्ष कोई द्रव्य में तो हो नहीं रहा है ना, मोक्ष कहाँ हो रहा है?
मोक्ष तो पर्याय में हो रहा है और परम शुद्ध निश्चय नहीं तो पर्याय मानता ही नहीं, तो उसका तो यहाँ मोक्ष मार्ग में स्थान ही नहीं है कुछ। परम शुद्ध निश्चय नहीं का तो यहाँ तो शुद्ध निश्चय नहीं का स्थान है, और शुद्ध निश्चय नहीं के, की अपेक्षा से मोक्ष भी है और बंध भी है, सब है। निश्चय से बंध भी है, बंध की जगह बंध सत्य है, उसको झूठ थोड़ी कह सकते हैं। हमको क्रोध हो रहा है, क्रोध बंध भाव है कि नहीं? तो कोई गधे के सींग की तरह वो कोई अनात्मा वस्तु अथवा अभाव थोड़ी है उसका है, वो वेदन में आ रहा है, तो कोई कल्पना थोड़ी है, वो कल्पना भी नहीं है, वो तो सत्य है। क्रोध क्रोध की जगह सत्य है, मान मान की जगह सत्य है, बंध बंध की जगह निश्चय से वास्तव में बंध है। अगर हम बंध को माने ही नहीं तो हम पुरुषार्थ काहे को करते हैं मोक्ष करने का? तो ऐसे करके बैठ जाए, मैं तो केवल मुक्त हूं बस, तो मुक्त हो जाएंगे क्या? ऐसा नहीं। इसलिए सम्यक दर्शन केवल मैं आत्मा हूं ऐसा मानने का नाम नहीं है। सम्यक दर्शन तत्वार श्रद्धा नाम। तो वहां जीव का भी श्रद्धान करो, अजीव का भी करो, आश्रव का भी करो, बंध का भी करो, संवर का भी करो, निर्जरा का भी करो, मोक्ष का भी श्रद्धान करो, पाप पुण्य का सबका श्रद्धान करो। ये सम्यक्त्व है। यूं तो सब लोग मानते ही हैं मैं आत्मा हूं, कौन नहीं मानता? सामान्य व्यक्ति को पूछो ना, अज्ञानी को भी पूछो ना, ये, ये, ये कौन है, तो कहेगा वो ये जीव है। <laughs> ऐसा ही कहे, जड़ ऐसा कहेगा। और ये मर गया तो इसमें से क्या निकल गया, तो इसमें से आत्मा निकल गया, इसलिए ये चला गया, यूं कहते हैं अपन। हमारा भाई था, नानी उम्र में जता रहा, तो कौन गया? शरीर तो वही के भी पड़ा है। इसका मतलब वो ऐसा मान रहा था कि जो आत्मा है वो मेरा भाई था, हाँ, शरीर है वो मेरा भाई, ऐसा सब मान रहे हैं। अज्ञानी होके ज्ञानी हो, तो केवल आत्मा को मानने मात्र से तो सम्यक तो हो नहीं जाता है ना। ये सब मानने पड़ेंगे तब जाके मोक्ष बनेगा। कि वो आश्रव को भी मानना पड़ेगा कि ऐसे ऐसे कर्म आते हैं, फिर बंध को भी मानना पड़ेगा ऐसे जीव बंधा हुआ है, फिर बंध को खोलने का मार्ग संवर और निर्जरा ये भी मानना पड़ेगा, और इसकी प्रक्रिया को करेगा तब मोक्ष प्राप्त होगा, तो उसको सही आत्मा का श्रद्धान हुआ ऐसा कह सकते हैं, नहीं तो आत्मा का श्रद्धान हुआ ऐसा कह सकते। ऐसा श्रद्धान तो हर एक को है।
हर एक अपने आप को जीव ही मानता है, आत्मा ही मानता है, कोई दूसरा मानता नहीं है। कहता है कि ये शरीर आदि ये मेरे है, परंतु वास्तव में अंदर से तो यूं ही है कि मैं आत्मा ही हूं और मैं जीव हूं और मैं मर जाऊंगा। ये तो मिथ्या अध्यास के कारण से ऐसा है। तो मोक्ष है, मात्र कल्पना नहीं है। मोक्ष भी है, बंध भी है, सब अपनी अपनी जगह पर सत्य हैं और उस मोक्ष का उपाय भी है। अगर मोक्ष हो और उसका उपाय नहीं हो तो भी किसी काल में प्राप्ति उसकी संभव नहीं। ये छह पद समझाए और छह पद समझा करके क्या कहा उन्होंने कि फिर बताए कि भिन्न बताव्यो आप, वो भी आएगा कि इन इन सब में छह में से अलग है आत्मा। छह पद समझा दिए तो उनको स्पष्ट ज्ञान हो गया कि ये मैं हूं और ये पर। जैसे शरीर, जैसे तलवार और म्यान अलग-अलग हैं, वैसे मैं और ये शरीर आदि अलग-अलग हैं। अपने को अलग कर लिया, मैं आत्मा हूं, मैं अजीव नहीं हूं, ऐसे अजीव से अलग कर लिया। बंध भाव है, विकारी है, नित्य नहीं है, मैं नित्य हूं, इसलिए बंध को अलग कर लिया। आश्रव विकारी भाव है, वो मैं नहीं हूं, इसलिए उसको अलग कर लिया। संवर निर्जरा वो तो तात्कालिक भाव है, इसलिए तात्कालिक उपादेय है, सर्वकाल के लिए उपादेय नहीं है, इसलिए उससे भी मैं चैतन्य अलग हूं। और मोक्ष भाव भी एक पर्याय है, अवस्थाएं हैं, वो भी मैं नहीं हूं, मैं तो शुद्ध चैतन्य हूं। हाँ, बस हो गया काम, अपने आप को शुद्ध चैतन्य कर लिया। ये सब तो होते हैं, द्रव्य की जैसी जैसी योग्यता होती है वैसे वैसे बंध भाव भी होगा, संवर भाव भी होगा, आश्रव भाव भी होगा, निर्जरा भाव भी और मोक्ष भाव होगा। आप अपने आप को शुद्ध चैतन्य मानना चालू करो। आप हम अपने आप को आत्मा मानना प्रारंभ कर देंगे तो समस्याएं रहती ही नहीं। क्या समस्या बताओ? जो समस्या खड़ी होती है ना हमारे जीवन में, वो यही है कि हम जब आत्मा को भूल जाते हैं, अपने को भूल जाते हैं, तो सारी की सारी ये समस्याएं खड़ी हो जाती है। और हम जब अपने आप को याद रखते हैं तो कोई समस्या ही नहीं, मुक्ति का लाभ यही मिल जाता है अपने को।
बहुत सरल है, पर पुरुषार्थ इसमें लगाना। अपन कहते हैं बुद्धिपूर्वक करना पड़ता है, वो भी उसमें लगाना ज्यादा, अपने स्वरूप का निश्चय करने में। बार बार भूल जाते हैं। दिन भर में हम कितनी कितनी बार अपसेट हो जाते हैं। अपसेट हो अपसेट कौन होता है अपने में से? કોઈ અપસેટ થાય છે? હા, દિવસમાં કેટલીક વાર થઈ જઈએ આપણે? सारा दिन अपसेट रहते हैं <laughs> क्योंकि आत्मा में सेट हुई नहीं <laughs> हुए नहीं है, तो वो तो ज्यादा तकलीफ आती है ना, तो वो तकलीफ उसको हम अपसेट होना कहते हैं। पर सामान्य रूप से सब अपसेट ही है क्योंकि सेटल हुए ही नहीं है। लाइफ में जो सेटल नहीं होता है ना, तो उसकी चिंता बनी रहती है। हमारे छोकरों ने एक बार सेटल कर दिए <laughs> क्योंकि उसको एक अच्छी नौकरी मिल जाए, अच्छी छोकरी मिल जाए, अच्छा गाड़ी बंगला मिल जाए, और फिर वो उसके उसके करेगा, सेटल्ड कर दिया, स्थिर, मतलब घर में व्यवस्थित हो गया, उसकी बस गई। ऐसे ये, ये जीव जब अपनी गृहस्थी बसा नहीं लेता है, सेट नहीं हो जाता है घर परिवार में, अपना जो परिवार है, निज परिवार, तब तक वो अपसेट ही रहता है, जबकि उसको कोई तकलीफ नहीं हो, खाना भी मिल रहा है, सब मिल रहा है, सब वहीं के वहीं सारी चीजें, घर भी है उसका। पर जब पिता की कमाई से उस पिता के घर में रहता तो बच्चे को ऐसा नहीं लगता है कि मैं सेट हो गया हूं, मेरा सब अलग होगा तब जाकर के मैं सेट होऊंगा, ऐसा रहता है उसको। और फिर वो अप-, अपने चैतन्य में बसता है, तब जाकर के सेट होता है। तो हम दिन भर सेट होने का प्रयत्न करें, और थोड़ा सा भी कहीं राग का विकार अथवा कोई भी आ गया ऐसा तो पूछें, अपने आप से प्रश्न करें, क्यों आया, क्यों आया मुझे। यह ना अपने आप से बातें करने की साधना बहुत ज्यादा करना, यह आत्मानुसंधान है निरंतर, कि ये मेरे को आया ही क्यों। और ज्यादातर तो दूसरों के निमित्त से ही आता है ना अपने को, मुझे क्यों आया, काम वो गलत कर रहा है, मैं क्यों अपसेट हो रहा हूं।
होते कि नहीं होते अपन? <laughs> दूसरों के कारण से ही हम अपसेट ज्यादा होते, मतलब निमित्त से हो हम रहे, गलती अपने के दूसरे की। इसलिए पूछना कि इसमें मैं क्यों अपसेट हुआ, मेरा क्या इसमें, मेरी आत्मा का क्या लेना देना इसमें, ऐसा प्रश्न पूछेंगे तुरंत सेट हो जाएंगे, क्योंकि वहां अज्ञान पकड़ में आ जाएगा अपने। और जैसे अज्ञान भाव पकड़ में आ जाता है वैसे ही चला जाता है। ये अनुसंधान का काम है ना, वो सतत चौबीस घंटे अपने हमको बात बात में हम अपसेट हो जाते हैं, बात बात में। इतना बड़ा दिल बनाना पड़ेगा कि इस जगत के अच्छे लोगों को भी स्वीकार करना पड़ेगा, बुरे लोगों को भी स्वीकार करना पड़ेगा, सबको स्वीकार करना पड़ेगा और सब में मध्यस्थ रहना पड़ेगा। तब जाकर के हम आत्मा तक पहुंच पाएंगे, नहीं तो हम इसी में उलझे रहेंगे। व्यवस्थित करने में कभी व्यवस्थित नहीं, ये संसार कभी व्यवस्थित नहीं होता है, आज तक नहीं हुआ ना, कोई नहीं कर सका। तीर्थंकर आए चले गए, कोई व्यवस्थित नहीं कर सका। हम ही व्यवस्थित हो जाएं, हम किसी से प्रभावित नहीं। और हो जाते हैं, निमित्त आता है, तुरंत प्रश्न करना, क्यों हुआ, वाई, मेरा इसमें क्या था और मुझे इसमें मिलने वाला क्या, कुछ भी तो नहीं मिलने वाला मुझे। हाँ हाँ, सर परिवार सुगाड़ी मिथ्यामति अपराधन। तो ऐसा चैतन्य तत्व जो गुरु का उपदेश होता है ना, वो ऐसा होता है कि हर समय अपने अंदर वो अनुसंधान चलता रहता है, वाणी ऐसी है उनकी, तो हमको स्थिर कर देता है, क्योंकि वो ऐसी चाबियां बताते हैं, ऐसे पॉइंट बताते हैं कि साधारण से साधारण व्यक्ति भी इजीली मोक्ष मार्ग पे चल जाता है। अब देखो, अपने को आत्मज्ञान, आत्म समाधि, मोक्ष प्राप्त, उसमें कौन सी बड़ी बात हुई बताओ। हमको क्या करना है? हमेशा अपने आप को देखते रहना, इतना ही करना है ना। हम तो हम कहाँ कहाँ सेट अपसेट हो रहे हैं, हमको क्या प्रॉब्लम, हमारे अहंकार को देखते जाओ, हमारी इच्छा को देखते जाओ बस, और देख देख करके उसको निकालते जाओ। कौन सा बहुत पढ़ने का कह दिया, कौन सी बहुत सी चीजें आप याद रखो ऐसा कह दिया, ऐसा कुछ कहा क्या? इतना सा करना, इतनी जागृति रखना है। कोई भी चीज हो उसमें देखना कि इसमें मेरा क्या है और पराया क्या है। और इतना तो मन मिलाए ना, तो इतनी समझ तो सबको आ जाती है कि इसमें मेरे आत्मा का तो कुछ है ही नहीं बाहर की वस्तु। तो फालतू के संकल्प विकल्प काहे को करना इतने सारे, अपने सामने जो काम आए वो कर लेना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बखूबी कर लेना, अच्छे कर लेना, परंतु उसके साथ प्रवाह में बहना हो गया, छुट्टी। किसी से बात कर ली, हो गई छुट्टी। किसी को कहना भी पड़ता है ना, कोई अव्यवस्था में चल रहा है, कहना भी पड़ता है, कह दिया ना छुट्टी, भाई तुम ये भी डिसिप्लिन भंग करते हो, ऐसा तुमको नहीं करना, कह दिया ना, बस हो गया काम, छुट्टी। दूसरे दिन फिर से कहना पड़े, फिर से कह दिया, फिर से छुट्टी। परंतु उसके विकल्प लेके नहीं घूमे अपन, वास्तव में एक गांठ बन जाती है उसको कहने कहने में हमारे द्वेष की गांठ बन जाती, फिर हम उससे रिजल्ट की अपेक्षा रखते हैं। रिजल्ट नहीं आया तो वो बार बार गलती करता है, तो हम यहाँ बार बार ऊपर नीचे होते, तो हमारा तो सारा सुख दुख दूसरे के ऊपर डिपेंड हो गया ना। ऐसे तो कैसे जीवन जिएंगे हम? इसलिए ज्ञानी लोग केवल किसी को अंगुली निर्देश करते हैं, बाकी तुमको जो करना वो कर, नो प्रॉब्लम। और उस ज्ञानी की बात में इतना दम होता है कि उसकी उंगली निर्देश है, उसका भी पालन सब सहर्ष करते हैं, प्रेम से करते हैं। और कोई रोज डांट डपट करे ना तो भी उसकी बात कोई नहीं माने, क्योंकि कषाय भाव से कर रहा है, स्वयं अपसेट होकर के कर। तो स्वयं हम अपसेट होकर के, अशांत होकर के दुनिया में किसी को शांति नहीं दे सकते हैं, सुख नहीं दे सकते हैं, किसी को सेट नहीं कर सकते। पहले अपने सेट हो जाओ।
अपना परिवार बसा लो, फिर दूसरों की चिंता अपने को करनी चाहिए। ये Guru ये कराता, बस सेट करा देता है एकदम अपने आप में। तो एक बार सेट हो जा, फिर तेरे जहां घूमना, चतुर्गुण नरक में जाना जाना, कोई दिक्कत नहीं हमको, कोई प्रॉब्लम नहीं, सेट हो जाओ बस। और सेट होने की ये छोटी चाबी है, ये चाबी शिष्य के अंदर आ जाती है तो उसको बहुत अहोभाव जागता है। इसलिए अमाप शब्द लगाया कि ए उपकार अमाप, जिसको माप नहीं सकते हैं ऐसा। वास्तव में ये ज्ञान तो हमको पहले से था, जो Guru बता रहे हैं वो ज्ञान के पहले नहीं था, वो भी था, सब जानते हैं कि हमको हमारा ज्ञान, हमारा अहंकार ये, परंतु उसके ऊपर हम वजन नहीं दे रहे थे, उसका महात्म्य नहीं था हमको। और Guru ने, ने अपने अनुभव से दृढ़ता से वो बात कह रहे हैं, इसलिए हमको वो दृढ़ता से अंदर बैठ जाती है, क्योंकि ज्ञानी की वाणी में दृढ़ता होती है, क्योंकि सत्य का साक्षात्कार करने से वो, वो, वो दृढ़ हो गया है। किसी का बिछो हो जाए तो अपने शोक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? बताओ, शोक करें कि नहीं करें? तो सामान्य रूप से तो सब ऐसे ही कहेंगे, शोक नहीं करना चाहिए, हो जाता है वो तो अच्छी, वो तो हो जाता है। फिर भी जो संसार दृष्टि वाले लोग हैं ना, अगर कहीं ऐसी परिस्थिति आई और शोक का वातावरण है और कोई व्यक्ति अशोक स्वरूप होकर के वहां रहा, तो कहेंगे આને કોઈ ભાવનાઓ નથી ભાઈ, કઈ સંવેદનાઓ નથી। इसका मतलब आपने माना नहीं है, परिस्थिति के अनुसार शोक अशोक की व्याख्या बदल गई आपकी। और ज्ञानी तो है किसी भी परिस्थिति में शोक नहीं करना। शोक केवल शोक का कारण है, संताप का कारण है। आपका 20 साल का बेटा मर जाए तो भी शोक नहीं करना, और अगर 20 साल का बेटा मर जाए और अगर आपके, अगर आपको किसी बात को लेकर के मुस्कुराहट आ रही तो मुस्कुराओ, पर ना समाज के लोग क्या कहेंगे, देखो बेटा मर गया है और वो मुस्कुरा रहा है। ज्ञानी का ऐसा ही होता है। तो ठीक है, लोक लाज सारा जानते हैं इसलिए सब करते हैं, पर वो दृढ़ता नहीं है ना, अज्ञानियों की वाणी में दृढ़ता ही नहीं है, उसकी वाणी में दृढ़ता है। शोक किसी भी हालत में नहीं करना, मोहित किसी भी हालत में नहीं होना, ऐसा बहुत दृढ़ है वो। दृढ़ है इसलिए उसकी बात बराबर बैठ जाती है। वो कहते हैं कि तू शरीर नहीं है तो उसको तुरंत बैठ जाती है। आप कह रहे सही बात, क्योंकि बात में दृढ़ता है। जबकि वो बातें तो हमने बहुत सुनी है, पर उतनी दृढ़तापूर्वक वो बात सुनी नहीं है। उस वो अपूर्व वाणी ऐसा है उसका। इसलिए ज्ञानियों के वाणी, उनके शब्दों का बार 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 आंदोलन करते रहना। रमण महर्षि के पास एक व्यक्ति आया, उसकी पत्नी मर गई, जवान था वो, और जवान पत्नी मर गई, बहुत दुखी हुआ, बैठा हो। ऐसे रमण महर्षि बोलते नहीं है, कभी कभी एक, एक दो शब्द बोल देते। उन्होंने कहा, अपनी भारतीय संस्कृति में पत्नी अर्धांगिनी मानी जाती है। अर्धांगिनी का मतलब आधा अंग, और ये जितने अंग हैं वो सारे के सारे अपने आत्मा के ऊपर भाव, भार स्वरूप हैं। भारी है ना ये तो। तो आपका आधा भार उतर गया तो आप दुखी क्यों हो रहे हो? <laughs> आपका आधा भार उतर गया, दुखी कहीं को हो रहे हो? आपको खुश होना चाहिए, आधा भार गया, विकल्प का कारण गया, राग का कारण गया। नरसिंह मेहता ने जान भलो थयो, पत्नी मर गई तो ऐसा કે ભલો થયો ભાંગી જંજાળ, હવે સુખે શું સુખેથી ભજીશું ગોપાલ। अब अब वो ऐसा कौन कह सकता है? लोग कहें नरसिंह मेहता पागल आदमी है, असामाजिक तत्व है, उसको निकालो बाहर। तो ऐसा नहीं है। थोड़ा उनको, उनको थोड़ा नहीं होना चाहिए था ऐसे इमोशनल, थोड़ा रोना नहीं चाहिए था उनका। इतनी पत्नी रोज खाना खिलाती है, ये करती है, वो करती है, तो अपने को थोड़ा नहीं करना चाहिए। ये तो थोड़ी व्यवहारिकता होती है ना। पर ज्ञानी व्यवहार से थोड़ा, जो नीचे के ज्ञानी है वो थोड़ा थोड़ा व्यवहार निभाते हैं, जो बहुत अधिक ऊपर पहुंच गया ना वो ज्ञानी को ऐसा व्यवहार भी नहीं है कुछ भी। तो ये दृढ़ता है। ऐसे ज्ञानियों के जब हमको दृष्टांत मिलते उदाहरण, तो हमको दृढ़ता रहती है कि नहीं, हम ये थोड़े व्यवहारिक हो रहे हैं ना, इमोशनल हो रहे हैं ना, होने की जरूरत थी नहीं, केवल हम राग के वश-, वशीभूत होकर के हो गए। इसलिए हमेशा शांत प्रसन्न आनंद में रहना, वैरागी होकर के।
ओ सुखधाम अनंत सुसंत चही, दिन रात्र रहे ध्यान मही। पर शांति अनंत सुधामय जे, प्रणमो पद ते वरते जय। ओ प्रणमो पद ते वरते जयते। सदगुरु देव की जय, परम Krupaludev की जय, त्रिलोकनाथ की जय, सब संतन की जय। आनंद घन। ओम। एक मिनट मौन, आत्म अनुसंधान। સૂત્ર સૌ સાથે. હું આત્મા છું, આપનો સેવક છું, સૌનો મિત્ર છું. હું આત્મા છું, આપનો સેવક છું, સૌનો મિત્ર છું. હું આત્મા છું, આપનો સેવક છું, સૌનો મિત્ર છું. ઓમ શાંતિ શાંતિ શાંતિ. જય સદગુરુ.